तो दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर एक क्वेशन देख रहा है क्या कह रहा है यह क्वेशन अब फूर्ज वेक्टर एफ इस इकलो पी आइकाप प्लस इकल प्लस फूर के क्याप एक्टिंग ऑन बॉड़ी प्रोड्यूसेज अडिस्प्लेश्मेंट वेक्टर एस इस इकलो तो 6 i-cap – 5k-cap वर्ट डन बाइदफ फूर्स एज तो हमको क्या निकालना है तो हमको निकालना है वर्ट अर वर्ट दन का फॉर्मूला क्या होता है तो वह होता है फूर्स इंटू डिस्प्लेश्मेंट अब हम यहाँ पर फूर्स की वैल्यू लिखें कि फायू आइक प्लस 6 j cap plus 4 k cap dot displacement कितना दिया है 6 i cap minus 5 k cap दिया है अब इनका अगर हम dot product नेकालना है 5 into 6 कितना होता है 30 अब यहां पर j cap नहीं है तो j cap का कुछ नहीं हो सकता 4 गुनिला minus 5 कितना होता है minus 20 तो work done कितना आ रहा है तो work done आ रहा है 20 unit ठीक तो 20 unit कहां पर है भाई तो a option में है तो a option को tick करो और आगे बढ़ जो